अब बात आती है कि copyright की ये क्या registration process है registration process बिल्कुल simple है सबसे पहले आपको क्या करना होता है application form file करना होता है जो भी copyright आपको लेना है उस से related जो आपका application form है वो आपको file करना होता है उस application form में आपको name, address आपको ये भी declare करना होगा कि आप कौन सी country से belong करते है फिर आपको जो creation आपने बनाई है जो नया product या service बनाई है उसका title भी आपको लिखना होगा और आपकी language क्या है या आपने कोई book लिखी है तो book की language क्या है ये सारी बाते आपको application form में file करनी होगी application form के साथ आपको fees प्लस चार copy किस चीज़ की आपकी creation की तो ये सारी चीज़े आपको वहाँ पर office में submit करानी होगी office में जब submit हो जाएंगी तो within 30 days जब आपके सारी चीज़े verification हो जाती है verify हो जाती है तो आपको within 30 days के अंदर copyright registration certificate issue कर दिया जाता है मतलब आपने form भरा, fees भरी, 4 copy submit कराई प्लस 30 days के अंदर आपको copyright के registration का certificate issue हो जाता है तो ये थी हमारी registration process अब तीसरा topic हमको study करना है कि इसकी time duration क्या रहती है copyright आप कितने time के लिए use कर सकते हो मतलब अगर आपने एक बार registration कर लिया तो वो right आपका कितने वक्त के लिए है तो अगर आप एक writer है या artist है तो ये right आपका पूरा lifetime में रहने वाला है जब तक आप जिंदा है तब तक copyright के उपर आपका ही right है पलस आपकी death के 60 साल तक 60 years तक भी आपका copyright आपका ही रहता है और अगर हम बात करें movies की, photographs की, government works की इनकी case के अंदर copyright कितने टैंके लिए होता है 60 years, only 60 years कब से जब वो publish हो जाती है तो 60 years after the publication of the creative works जैसे ही वो creative work publish हो गया उससे लेकर आगे के 60 साल तक उसके उपर copyright का आप अधिकार यो right है यूज कर सकते है अब बात आती है कि patent के लिए क्या registration process है point number one, filling application सबसे पहले आपको क्या करना है patent का जो office है या आजकल online भी होने लगा होगा तो वहाँ पर आप जाईए तो वहाँ पर application लगा दीजिए आपके product, service के बारे में जो भी है सारी details उसमें आप file कर दीजिए details फाइल हो गई application लगा दीए आपने application के साथ आपको fees भी जमा करानी होती है fixed fees है, जो पहले सी prescribed है, ये fees भी आपको submit करानी होती है, तो application लगा दीजिए plus fees पे कर दीजिए step number two, publication of application जैसे ही आपने application लगाई उसके 18 महिने के बाद आपकी इस application को official journal में publish कर दिया जाएगा government की तरफ से ऐसा समयली जी, अब official journal में उन्होंने क्या किया, आपकी application को publish कर दिया, कि हाँ फलाव फलाव एक्टी क्या कर रहा है, इस product या service के उपर patent लेना चाहा रहा है, अभी तक आपको patent मिला नहीं है, वो patent क्या कर रहे है आपकी patent के application को publish कर रहे है कि इस person ने फलानी फलानी चीज के उपर patent के लिए application लगाई हुई है, अब step number 3 के उपर क्या होगा, step number 3 के उपर अगर कोई person आपकी इस application के अंगेस्ट है, आपकी इस product, service, technology की अंगेस्ट है, तो वो कुछ legal या कुछ practical चीजों के साथ, वैद कारणों के साथ, आपकी बात का आपकी patent के अंगेस्ट बात करेगा, मतलब वो person भी क्या करेगा patent के office में आपके अंगेस्ट application लगाने वाला है, कि भाई इसको patent available मत कराओ फिस step number 4 पे क्या होने वाला है, filing the final examination, अगर मालो किसी भी party ने step number 3 पे, step number 3 पे मालो किसी ने भी आपका oppose नहीं किया step number 3 पे मालो किसी ने भी आपका विरोध नहीं किया, तो step number 4 पे जाए, step number 4 पे आप क्या किजिए, final examination के लिए आप application लगा दीजिए, plus पहले से जो prescribed fees है, वो भी आप file कर दीजिए, तो fourth step पे आपने क्या किया, final examination के लिए आपने file लगा दी, फिर step number 5, step number 5 के उपर क्या होगा, अब आपको या तो patent दे दिया जाएगा या patent नहीं दिया जाएगा तो step number 6 के उपर अगर आपको patent दे दिया जाता है, अगर आपकी application accept कर ली जाती है, मानलों आपको patent दे दिया गया, तो आपकी इस बात को भी official journal में publish कर दिया जाएगा official journal में ऐसा लगा दीजिए वो लोग publish कर देते हैं, कि हमने इसको patent इस चीज के लिए दे दिया तो step number 6 भी आपका हो चुका, step number 7 देखिए step number 7 पे क्या होगा, post grant opposition, मतलब अब आपको patent तो मिल गया अगर अब भी कोई party आपके अंगेस्ट जाना चाहती है तो उसको legal reasons के साथ legal कारणों के साथ आपके अंगेस्ट application फाइल करनी होगी, मतलब ऐसा नहीं है कि patent अगर आपने ले लिया तो आपके अंगेस्ट अभी कोई नहीं जा सकता अब भी अगर कोई third party है, अगर आपके अंगेस्ट application लगाना चाहती है तो वो application लगा सकती है process के अंदर मैंने पहली बात तो आपको बताई दिया, सबसे पहले आपको अपना चेक कर लेना है कि जो symbol, name size, color, जो भी decide कर रहे हो, वो पहले से किसी ने लेना लिया हो, तो अगर आपने पहले से check कर लिया है, तो आप आगे proceed कर लिए तो आगे आपको proceed करना है अभी तो proceed करने के अंदर आपको क्या करना है, अब आपको application लगानी है तो application आप file कर दीजिए application के साथ आपको fixed fees जो पहले से decide होती है fees, वो भी fees आपको लगा देनी है, पलस आपको application के अंदर जो भी trademark की item है, उससे related logo, shape, symbol आपको सारी बाते आपको बीच में लिखनी है trademark का जो owner है उसका name या address, ये भी सारी बाते आपको लिखनी है, write करनी है फिर तीसरी बात trademark की class वो कौन सी है, ये भी आपको लिखनी है, क्योंकि इंडिया के अंदर product को लेकर 34 classes है और services को लेकर 11 classes है, तो वो classes भी आपको define करनी होगी फिर इसी के साथ साथ आपको application के अंदर product या service की complete detail भी file करनी होगी तो first step के उपर आपने क्या किया application file कर दी अब हम चलते हैं second step पर अब second step पर क्या होने वाला है जो application आपने file की है वो चली जाएगी अब trademark officer के पास, अब trademark officer क्या करने वाला है, आपकी इस application की बहुत अच्छे से checking करने वाला है फिर उसके बाद वो क्या करेगा, issue करेगा क्या, trademark, examination, report अगर उसको कोई objection है, तो वो आपको objection बता देगा, भई मेरे को आपकी application से यह problem है, तो आप उसकी objection के उपर आप जवाब भी दे सकते हो reply कर सकते हो, फिर आता है step number three, step number three के उपर क्या, जब आपकी application approve हो जाती है, जब आपकी application sentient हो जाती है, तो वो क्या करेगा, इसको trademark journal में publish कर देगा, अब step number three के उपर, यह नहीं है, कि उसने आपको certificate नहीं दिया, अभी तक वो approve होई है और उसने क्या किया, trademark journal के अंदर वो application publish कर दी अब step number four के उपर आपको क्या होने वाला है, अगर किसी भी third party को आपके इस trademark से objection है, किसी को भी problem है, तो वो क्या करेगा इसके against जाकर आपके trademark office में जाएगा और application लगाने वाला है, तो वो application देगा और reason भी बताएगा, तो step number four के उपर क्या हुआ, third party ने आपके against कोई objection किया with legal reason, reason बताने वाला है, step number five अगर सारे objections clear हो जाते हैं, अगर आप किसी को भी problem नहीं है, तो आपको trademark का registration certificate issue कर दिया जाता है yes, step number five के उपर आपको trademark का registration certificate दे दिया जाता है, अब आत आती है कि certificate कितना time के लिए valid होता है 10 साल के लिए, 10 years के लिए 10 years के बाद आप इसको फिर से renewal करा सकते हो, कुछ fixed fees आपको देनी होती है, 10 साल के बाद आप वो pay कीजिए, फिर से आपका ये trademark renewal हो जाता है अब आता आती है कि अगर किसी information को अगर आपको trade secrets के अंडर में लाना है तो उसकी कौन सी conditions है दो conditions है, it should be such an information as if you kept secret becomes commercial valuable जैसे ही हम उसको trade secrets के अंडर में ले आते हैं, तो उस information की commercial value कुछ होनी चाहिए, दूसरी बात, वो information ऐसी होनी चाहिए, जिसको secret रखने के effort आप already कर चुके हो उसको आप secret नहीं रख पारे, तो उसको आप कहां पे ले आईए, trade secrets के अंडर में ले आईए, कोको कोला का example मैंने आपको पहले भी दे दिया और आपकी books में भी तिया हुआ है, तो दो conditions है पहली condition, उसकी commercial value होनी चाहिए, दूसरी बात, उसको secret रखने का पहले से आप कोई effort कर चुके हो अब बात आती है कि अगर आप किसी information को secret रखना चाते हैं, तो कैसे secret रख पाएंगे, या तो आपको एक locker provide किया जाता है उस locker के अंदर permission किसको होगी authorized person को दूसरी बात, अगर वो information कुछ ऐसी है, जो मालो किसी software के form में है या electronic information के form में है तो उसके उपर password लगा दे जाता है और password की information भी कुछ limited logo को ही होती है वो ही उसको access कर सकते हैं तीसरी बात, non-disclosure agreement एक ऐसा agreement जिसको आप disclose भी नहीं कर पाते हैं तो इन तीन तरीकों से इन तीन method से आपकी trade secrets को आप safe रख पाते हो यह तीन ways है अब बात करते हैं कि GI के अंदर क्या registration process है registration process के लिए आपको सबसे पहले application फाइल करनी होती है application फाइल करते हुए जो भी आप information आप फाइल करोगे तो वो फाइल करते हुए आप देख लो वो information उनकी definition के according है या नहीं है उन्होंने जो बाते limitation fix की हुए है उसी limitation के अंदर रह की आपको details फाइल करनी होती है तो वो section इननों दिया हुए आपकी books के अंदर section 2, section 1, उसके according आपको information देनी होती है जो भी information दोगे तो information के साथ साथ आपको product की feature के बारे में और कौन से area से related वो product है वो भी information आपको देनी होती है map, area का जो map है वो भी आपको दिखाना होता है, दूसरी बात दूसरी बात के अंदर क्या है अब आपने application दो लगा दी यह application सबसे पहले जाने वाली है inspection officer के पास अब inspection officer क्या करेगा starting level पर कुछ checking करने वाला है जब वो checking करेगा तो हो सकता है कोई objection लगा दे, तो objection अगर आप clear करना चाहते हो, तो within one month आप इसको clear कर सकते हो अब second step के बाद third step पे क्या होने वाला है अब आपकी application जाने वाली है registrar के पास, अब registrar क्या करेगा, आपकी यही application बहुत गहराई से deeply study करने वाला है, अगर अब उसको भी कोई objection है, तो वो objection आपको दो महिने के अंदर clear करना होगा, जब सारे objection clear हो जाते है, तो वो application को क्या कर देता है, sention कर देता है अब application जब sention हो जाती है तो इसका मतलब यह नहीं कि उसने आपको certificate दे दिया, अभी आपको certificate नहीं मिला, अब वो क्या करेगा, fourth step के उपर आकर आपकी इस application को journal के अंदर publish कर देगा ताकि step number five के उपर, अगर कोई person, third party आपके अंगेस्ट objection करना चाहे तो वो objection कर दे, कि भाई इस party ने जिस चीज के लिए अपलाई किया है मुझे उससे problem है, तो third party आपके अंगेस्ट आकर को ये action भी ले सकती है आपके खिलाफ application लगा सकती है, तो वो objection मालो सारे हट गए, सारे चीजे clear हो चुकी, आपकी application अपरूव हो गई, सब ने sanction कर दिया तो sixth level के उपर आपको certificate मिल जाएगा, certificate of registration अब certificate of registration आपको मिल चुका है तो अगर आपको थोड़े वक्त के बाद इसका फिर से renewal कराना है तो 10 साल के बाद इसका renewal आरप करा सकते हो, 10 साल तक आप अपना काम चलू रखो, 10 साल के बाद अगर आपको इस अपने certificate को renew कराना है तो 10 साल के बाद आप फिर से apply कीजिए मतलब apply करने का मतलब है कि application simple सी होगी, file कर देना पलस कुछ fees होगी, वो fees pay कर देना, तो आपका ये certificate जबकर renew हो जाता है